हलो फ्रेंड्स, वेल्कम बेक टू एनादर लेशन अप सिविल नोट बूक, फ्रेंड्स आज की लेशन में हम लोग जानेंगे काट बैक बीटुमीन के बारे में ओके, सो फ्रेंड्स जो बीटुमीन है इसको हम लोग प्राप्त करते हैं फ्रेक्शनल डिस्टिलेशन ओफ पेट्रोलियम जो पेट्रोलियम है, पेट्रोलियम की फ्रेक्शनल डिस्टिलेशन के बज़े से हम लोग को मिलता है बीटुमीन ओके, सो फ्रेंड्स अब काट बैक बीटुमीन क्या है अब फ्रेंड्स इस बीटुमीन के साथ हम लोग भोला टाइल डाइलूटेंट mix करते हैं इसके बज़े से हम लोगों को मिलता है cut back bitumen ओके and इसका viscosity normal bitumen से reduce हो जाता है ओके ए है friends basically आपका cut back bitumen अब friends cut back bitumen हम लोग किस लिए यूज कर रहे है cut back bitumen को हम लोग यूज कर रहे है surface dressing के लिए patch work के लिए and also use for soil stabilization etc तो इसके लिए हम लोग cut back bitumen यूज करते हैं अब friends जो cut back bitumen है वो है आपका basically three type का पहला है आपका RC और इसको हम लोग कहते हैं rapid curing ओके so friends rapid curing में क्या होता है rapid curing में bitumen fluxed with bitumen with bitumen fluxed with naphtha और gasoline गैसोलीन ओके जो विडियो में नहीं उसके साथ हम लोग नप्था और गैसोलीन मिक्स करते हैं इसको याद रखना है एक नप्था और गैसोलीन है रैपिडली आपका इभाबूरेट हो जाता है ओके फ्रेंड्स जो रैपिड क्योरिंग है उसको हम लोग यूज करते हैं सार्फेस ड्रेसिंग ओके रोड एक्जिस्टिंग रोड है उसमें प्याच्वार के लिए यूज करते हैं क्यूंकि उधर आपका रैपिट क्योरिंग की जरूरत पड़ता है अब देखें दूसरा है आपका एंसी इसको हम लोग कह रहे हैं मीडियम क्योरिंग मेडियम क्योरिंग ओके तो फ्रेंड्स जो आपका मीडियम क्योरिंग है इसमें हम लोग मिक्स कर रहे हैं बीटूमीन के साथ केरोसीन और लाइट डिजल ओयल केरोसीन और लाइट डिजल ओयल ओके और जो लास्ट टाइप है यह है आपका स्लो क्योरिंग इसको हम लोग कह रहे हैं S-C slow curing इसको हम लोग कहते हैं S-C अब जो slow curing है इसमें देखिए हम लोग बीटूमीन के साथ मिक्स करते हैं हाई बॉइलिंग पॉइंट गैस ओयल और फार्नेस ओयल हाई बॉइलिंग पॉइंट गैस ओयल और फार्नेस ओयल ओके अब फ्रेंड्स यह जो आर्सी है एंसी है इसके साथ हम लोग कुछ नियूमेरिकल डिजिट एड़ करते हैं जैसे कि आपका mc0, mc1, mc2, mc3, mc4, mc5 ऐसे ही हम लोग डिजिट यूज करते हैं अब दोस्तो जो mc2 है इसका मतलब हम लोग समझते है mc2 का मतलब है medium curing cutback of grade 2 so mc use for medium curing and 2 जो cutback इसका grade को दर्शा रहा है यह आपका mc2 अब friends जैसे हम लोग 0 से जैसे ही 0 से numerical digit increase हो रहा है मतलब इस तरह हम लोग जैसे ही आएंगे viscosity increase करेगा और जैसे ही हम लोग इस तरह आएंगे तो viscosity decrease करेगा so friends यह था cutback between के बारे में hope you understand this video if you understand then please like this video and please share with your friends and subscribe my channel